नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 8 नवंबर, दिन बुधवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। जल प्रबंधन की आधुनिक तकनीक अपनाने की दिशा में Bihar ने बढ़ाया एक और कदम। CM Nitish ने गरीबी उन्मूलन के कई और उपायों की घोषणा। Bihar के शहर में पर्यटक ले सकेंगे helicopter से aerial view. प्राक परीक्षा प्रशिक्षण केंद्र की मदद से अनुसूचित जाति एवं जनजाति के छात्र छात्राओं को मिल रही ये सुविधा। Aadhaar से जुड़ा ये काम अब 14 दिसंबर तक होगा फ्री। अब चले बढ़ते हैं Bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। SAIL में Attendant cum Technician के पचासी पदों पर निकली भर्ती। Steel authority of India limited के द्वारा Attendant cum Technician के पचासी पदों पर भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वो official website H T T P S colon slash slash I B P S online dot I B P S dot in slash पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 25 नवंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को मैट्रिकुलेशन उत्तीर्ण होना चाहिए और एक एकीकृत इस्पात संयंत्र से निर्दिष्ट ट्रेड में न्यूनतम एक वर्ष की अवधि का प्रशिक्षुता प्रशिक्षण और राष्ट्रीय व्यावसायिक प्रशिक्षण परिषद द्वारा जारी राष्ट्रीय प्रशिक्षुता प्रमाण पत्र होना चाहिए। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए जारी किए गए अधिसूचना को देख सकते हैं। जल प्रबंधन की आधुनिक तकनीक अपनाने की दिशा में Bihar ने बढ़ाया एक और कदम। Bihar सरकार के जल संसाधन विभाग के द्वारा जल प्रबंधन की आधुनिक तकनीक अपनाने की दिशा में Bihar के द्वारा एक और कदम आगे बढ़ा दिया गया है। दरअसल विभाग की ओर से बेफिक्र ऐप की शुरुआत की गई है, जिसके तहत Bihar में बाढ़ और सिंचाई से संबंधित महत्वपूर्ण सूचनाओं को संबंधित अधिकारियों, अभियंताओं एवं लोगों तक रियल टाइम में पहुंचाया जा सकेगा। इस ऐप की विशेषता यह है कि इससे रियल टाइम में प्रमुख बराजों से जलस्राव, नदियों के जलस्तर और पूर्वानुमान वर्षा आदि से संबंध जरूरी आंकड़े और अलर्ट प्राप्त होंगे। इस पर खुद से अत्यधिक वर्षा, जलस्तर में तेज वृद्धि आदि का पूर्वानुमान प्रसारित होंगे। इसके अलावा सिंचाई योजनाओं, जलाशयों एवं नहरों में कल की उपलब्धता से संबंधित जरूरी सूचनाएं संबंधित क्षेत्र के उपयोगकर्ता को प्राप्त होंगी। अगर आप भी इस ऐप को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसके लिए आप इस ऐप को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। Bihar पर्यटन में आज हम बात करेंगे Kosi Mahasetu के बारे में। एन एच सत्ताईस ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर का उद्घाटन होने के बाद कोसी नदी पर बने सड़क महासेतु से गाड़ियों का परिचालन तो शुरू हो गया, लेकिन कोसी रेल महासेतु का ट्रेन के परिचालन का उद्घाटन 2020 में किया गया। इन दोनों पुलों के निर्माण के समय यहां पर गाइड बांध का निर्माण भी किया गया है। यहां पर सूर्योदय और सूर्यास्त के समय का नजारा काफी जबरदस्त होता है। साथ ही यहाँ पुल के पश्चिमी हिस्से के पास भगवान शिव का एक बहुत पुराना मंदिर भी है, जहाँ पर भक्तों की भीड़ लगी रहती है। अपने निर्माण काल से ही यह पुल काफी चर्चित रहा है और वर्तमान में यह एक फेमस टूरिस्ट स्पॉट बन गया है। इन सभी चीजों के अलावा हाईवे पर कई सारे ढाबे भी खुल गए, जहां पर आप अपनी पसंद का खाना भी खा सकते हैं। यहां पर आपको दूर दूर तक हरियाली नजर आएगी और ठंड के मौसम में पहुंचे तो आपको साइबेरियन चिड़िया भी देखने को मिल सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको कमल के फूल भी मानसून में देखने को मिल जाएंगे।
CM Nitish ने गरीबी उन्मूलन के कई और उपायों की घोषणा। बीते दिन बिहार विधानसभा में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा शीतकालीन सत्र के दूसरे दिन पिछड़ा और अति पिछड़ा सहित एससी और एसटी आबादी के आंकड़ों को देखते हुए कहा कि इनके लिए जो 50 प्रतिशत आरक्षण है उसे हम पैंसठ प्रतिशत कर दे। पहले से अगली जातियों को 10 प्रतिशत है तो इससे पैंसठ प्रतिशत के बाद कुल आरक्षण पचहत्तर प्रतिशत हो जाएंगे, तब अनारक्षित पच्चीस प्रतिशत बचेगा। इसके साथ उन्होंने कहा कि राज्य सरकार की ओर से छह हजार तक आय वाले चौरानवे लाख से अधिक परिवार को स्वरोजगार के लिए दो लाख रुपए दिए जाएंगे। राज्य के सड़सठ हजार से अधिक भूमिहीन परिवारों को जमीन के लिए प्रति परिवार साठ हजार के बदले एक लाख रुपए दिए जाएंगे। इसके अलावा जीविका दीदियां अब शहरों में भी काम करेंगी और इन्हें सतत जीविकोपार्जन के तहत दी जाने वाली राशि को बढ़ाकर एक लाख से दो लाख रुपए कर दिए जाएंगे। जिन पंचायतों में शिक्षा की स्थिति ठीक नहीं है वहां सरकार की ओर से विशेष अभियान चलाया जाएगा। इसके साथ उन्होंने बीजेपी के सदस्यों से आग्रह करते हुए कहा कि केंद्र सरकार से बात कर वे अगली राष्ट्रीय जनगणना में जातियों की गणना भी शामिल करा दें। स्कूलों से नाम काटने के बाद गायब रहने वाले छात्रों पर सख्त हुआ शिक्षा विभाग। बिहार सरकार के द्वारा उन छात्रों को लेकर एक बड़ा फैसला लिया गया है जिनके नाम को लंबे समय तक बिना किसी सूचना के गायब रहने के कारण राज्य के सरकारी स्कूलों से काट दिया गया था। दरअसल अब बिहार सरकार के द्वारा शिक्षा विभाग के द्वारा इन बच्चों को चिन्हित करने का निर्देश दिया गया है और इस काम को पूरा करने के लिए विभाग की ओर से राज्य के सभी जिलों के डीईओ को तीन दिन तक का समय दिया गया है। मालूम हो कि विभाग के अनुसार राज्य में करीब बीस लाख से अधिक ऐसे छात्र हैं जिनका नाम स्कूलों से काट दिया गया है। ऐसे में अब इन छात्रों के पहचान करने की कवायद विभाग की ओर से शुरू कर दी गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इन बच्चों को चिन्हित करने के लिए एनआईसी द्वारा मेधा सॉफ्ट पोर्टल की सुविधा भी उपलब्ध करवाई गई है। बिहार के शहर में पर्यटक ले सकेंगे helicopter से aerial view. बहुत जल्दी बिहार में पहली बार helicopter से aerial view लेने की सुविधा पर्यटकों को मिलने वाली है। बता दें कि यह कदम महाबोधि एविएशन बिहार में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए उठाया गया है। इसको लेकर महाबोधि एविएशन की ओर से कई पैकेज की घोषणा की गई है। बता दें कि यह सुविधा दो दिसंबर से गया एयरपोर्ट से शुरू होने की संभावना है। इस बारे में महाबोधि एविएशन के अरविंद कुमार सिंह के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि पायलट के बगल में आगे की सीट का भाड़ा सात हजार रुपए निर्धारित किया गया है। वहीं इसके अलावा पीछे के दोनों खिड़की के किनारे सीट के लिए छह हजार रुपए और बीच में बैठे यात्री का भाड़ा लगभग पांच हजार रुपए निर्धारित किया गया है। इसके तहत प्रेतशिला, रामशिला, ब्रह्मयोनि, डुंगेश्वरी, मंगला गौरी व विष्णुपद को ऊपर से दिखाया जाएगा। वहीं इसके अलावा बिहार के बौद्ध स्थलों के लिए भी एक दिवसीय यात्रा का पैकेज है जिसमें खाना, गाइड सहित सारे खर्च शामिल होंगे। इसके अलावा लुम्बिनी, बोध गया, वाराणसी और कुशीनगर के लिए चार दिन व तीन रात का पैकेज होगा। वहीं इन सबके अलावा शादी विवाह के लिए भी पैकेज बनाया गया है।
आधार से जुड़ा ये काम अब 14 दिसंबर तक होगा फ्री। अगर आप भी अपने आधार कार्ड को फ्री में अपडेट करवाना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि unique identification authority of India यानी कि UIDAI के द्वारा फ्री में आधार अपडेट कराने की आखिरी तारीख को बढ़ा दिया गया है। ऐसे में अब आप अपना आधार कार्ड 14 दिसंबर 2023 तक अपडेट करवा सकते हैं। बता दें कि पहले इसकी अंतिम तारीख 14 जून 2023 तक निर्धारित की गई थी, जिसके बाद तारीख को बढ़ाकर चौदह सितंबर दो हज़ार तेईस कर दिया गया। वहीं अब एक बार फिर से अंतिम तारीख को बढ़ाकर चौदह दिसंबर दो हज़ार तेईस तक कर दिया गया है। मालूम हो कि यह सुविधा आधार यूजर्स के लिए 15 मार्च से जारी है। इसकी जानकारी UIDAI की ओर से एक आधिकारिक ज्ञापन जारी कर दिया गया है। बता दें कि आप अपना आधार कार्ड घर बैठे H T T P S colon slash slash my Aadhaar dot U I D A I dot G O V dot in slash पर जाकर अपडेट कर सकते हैं। बत्तीसवीं बिहार न्यायिक सेवा में आवेदन करने की आज अंतिम तिथि। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से ली जाने वाली बत्तीसवीं बिहार न्यायिक सेवा मुख्य लिखित प्रतियोगिता परीक्षा के लिए आवेदन करना चाहते हैं लेकिन अब तक नहीं कर पाए हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि आज यानी कि 8 नवंबर तक विलंब शुल्क के साथ इसके लिए आवेदन करने का अंतिम मौका है। ऐसे में अभ्यर्थी आधिकारिक website B P S C dot B I H dot N I C dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। मालूम हो कि मुख्य परीक्षा के लिए कुल एक हजार छह सौ पचहत्तर उम्मीदवार चयनित हुए थे। आयोग के द्वारा जारी की गई तिथि के अनुसार इसकी परीक्षा की शुरुआत 25 नवंबर से होगी, जो कि 29 नवंबर 2023 तक चलेगी। यह परीक्षा दो पाली में आयोजित की जाएगी, जिसमें से पहली पाली की परीक्षा की शुरुआत सुबह 9 बजे से होगी और दोपहर 12 बजे तक चलेगी। वहीं दूसरी पाली की परीक्षा की शुरुआत दोपहर ढाई बजे से होगी और शाम साढ़े पांच बजे तक चलेगी। बता दें कि इस परीक्षा में पास हुए उम्मीदवारों का इंटरव्यू लिया जाएगा और फिर इंटरव्यू में प्राप्त अंकों के आधार पर सिविल न्यायाधीशों के एक सौ चौवन रिक्त पदों को भरा जाएगा। एक्सीडेंटल क्लेम के लिए बिहार में यहां खुल रहा कार्यालय। इन दिनों राज्य के शहरी इलाकों में सड़क दुर्घटनाओं में लगातार बढ़ोतरी होते जा रही है। ऐसे में एक्सीडेंट होने के बाद एक्सीडेंटल क्लेम के लिए लोगों को काफी भटकना पड़ता है, जिससे उन्हें काफी परेशानी का सामना करना पड़ता। वहीं अब लोगों की इन परेशानियों को देखते हुए राज्य में कई स्थानों पर एक्सीडेंटल क्लेम कार्यालय खोले जाने वाले हैं। बता दें कि बिहार सरकार के परिवहन विभाग के द्वारा जारी की गई अधिसूचना के अनुसार बिहार के भागलपुर व munger प्रमंडल में जल्द ही मोटर वाहन दुर्घटना दावा न्यायाधिकरण कार्यालय की स्थापना की जाएगी। वहीं इसके अलावा purnea एवं saharsa में भी संयुक्त रूप से और बिहार की राजधानी patna, गया, saran, muzaffarpur और दरभंगा प्रमंडल में भी एक एक मोटर वाहन दुर्घटना दावा न्यायाधिकरण कार्यालय खोला जाएगा। इस बारे में विभाग के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि इसमें अध्यक्ष के रूप में जिले या हाई कोर्ट के रिटायर्ड या कार्यरत जज होंगे। इसके अलावा वे लोग भी अध्यक्ष बन सकेंगे जो न्यायाधीश की योग्यता रखते हो। बिहार की राजधानी में एक दिसंबर से पुस्तक मेला का हो रहा आयोजन। अगर आप पुस्तक पढ़ने के शौकीन हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार की राजधानी patna के गांधी मैदान में 1 दिसंबर 2023 से पुस्तक मेला का आयोजन होने वाला है, जो कि 12 दिसंबर तक चलेगा।
इस बारे में सीआरडी पुस्तक मेला के अध्यक्ष रत्नेश्वर कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि इस साल यह अड़तीसवां पुस्तक मेला का आयोजन होगा। वहीं इस बार इस पुस्तक मेला का थीम स्त्री नेतृत्व पर रखा गया है। इस बार गांधी मैदान में 200 स्टॉल्स लगाए जाएंगे, साथ ही 80 प्रकाशन शामिल होंगे। इस पुस्तक मेले में स्कूली बच्चों के लिए प्रवेश निःशुल्क होगा, जबकि कॉलेज के छात्र छात्राओं के लिए सोमवार से शुक्रवार तक प्रवेश निःशुल्क होगा। बाकी अन्य लोगों को बीस रुपए टिकट के देने होंगे। इस मेला के आयोजन के लिए गांधी मैदान में एक लाख स्क्वायर मीटर जमीन लिया गया है और सभी लोगों को गेट नंबर दस से एंट्री मिलेगी। वहीं प्रतिदिन शाम को एक घंटा पुस्तक मेला में शॉर्ट फिल्म भी दिखाया जाएगा। इसके अलावा सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे, जिसमें मालिनी अवस्थी और शारदा सिन्हा जैसे लोग अपनी प्रस्तुति देंगे। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे प्रियंका सिंह के बारे में। प्रियंका सिंह एक भोजपुरी गायिका है और उनका जन्म 9 मई 1990 को गोपालगंज, Bihar, भारत में हुआ था। वह भोजपुरी फिल्मों, एल्बम और स्टेज शो में गायिका के रूप में काम करती हैं। प्रियंका सिंह ने महुआ टीवी पर आने वाले Bhojpuri singing reality show Sur Sangram में बतौर कंटेस्टेंट हिस्सा लिया था। उन्होंने वर्तमान में एल्बम और फिल्मों में सौ से अधिक गाने गाए हैं। प्रियंका भोजपुरी सिनेमा की मशहूर सिंगर है। प्रियंका सिंह ने अपनी शिक्षा कमला राय कॉलेज गोपालगंज और जेपी विश्वविद्यालय छपरा, Bihar, भारत से पूरी की थी। दो हज़ार सोलह में उन्होंने फेमस भोजपुरी सिंगर पवन सिंह के साथ गाना गाया था। उन्होंने अन्य कई प्रसिद्ध भोजपुरी गायकों के साथ भी गाना गाया है। साथ ही प्रियंका सिंह ने कई भक्ति गानों को भी अपनी आवाज दी है। दो हज़ार उन्नीस में इन्हें I B F A best playback singer award, दो हज़ार इक्कीस में चौथी बार सर्वश्रेष्ठ पार्श्व गायिका का अवार्ड और वर्ष दो हज़ार इक्कीस में ही बेस्ट प्ले बैक सिंगर के अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है। प्राक परीक्षा प्रशिक्षण केंद्र की मदद से अनुसूचित जाति एवं जनजाति के छात्र छात्राओं को मिल रही ये सुविधा। अनुसूचित जाति एवं जनजाति कल्याण विभाग Bihar patna के अंतर्गत अनुसूचित जाति एवं जनजाति के छात्र छात्राओं को विभिन्न सरकारी सेवाओं में प्रतिनिधित्व प्रदान करने के लिए तथा उनके शैक्षणिक उत्थान हेतु राज्य सरकार के द्वारा प्राक परीक्षा प्रशिक्षण केंद्र का संचालन किया जा रहा है। बता दें कि इन केंद्रों में संघ लोक सेवा आयोग, Bihar लोक सेवा आयोग एवं अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं समेत C A T, G M A T में भी सफल होने के लिए उन्हें निःशुल्क प्रशिक्षण दिया जाता है, जिसकी अवधि छह माह की होती है। मालूम हो कि वर्तमान में यह केंद्र राज्य के दस जिलों में संचालित होता है, जिनमें Bihar की राजधानी patna, भागलपुर, दरभंगा, गया, भोजपुर, muzaffarpur, saran, saharsa, purnea और munger के नाम शामिल है। हालांकि इस प्राक परीक्षा प्रशिक्षण केंद्र में नामांकन लेने के लिए कुछ अर्हता भी निर्धारित की गई है, जिसके तहत उम्मीदवार Bihar राज्य का स्थायी निवासी होना चाहिए, अनुसूचित जाति एवं जनजाति वर्ग का सदस्य हो और संबंधित प्रतियोगिता परीक्षा के लिए निर्धारित न्यूनतम अर्हता के अनुरूप हो। बता दें कि केंद्र में नामांकन हेतु आयोजित चयन परीक्षा में प्राप्त अंक के आधार पर मेधा सूची तैयार कर नामांकन का प्रावधान है। वहीं इसके तहत स्थानीय छात्र छात्राओं को पंद्रह सौ रुपए प्रति माह और जिलों के बाहर के छात्र छात्राओं को प्रति माह तीन हजार रुपए दिए जाते हैं। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए जिला अनुसूचित जाति एवं जनजाति कल्याण कार्यालय से संपर्क कर सकते हैं।
उत्तर बिहार का सबसे बड़ा अस्पताल डीएमसीएच का निर्माण कार्य हुआ पूरा। 132 करोड़ रुपए की लागत से उत्तर बिहार का सबसे बड़ा अस्पताल डीएमसीएच का 400 बेड वाला नया सर्जिकल भवन का निर्माण कार्य पूरा कर लिया गया है। इस बारे में निर्माण एजेंसी बीएमएसआईसीएल के अधिकारी वीरेंद्र कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि फिलहाल भवन को फाइनल टच दिया जा रहा। हालांकि इसका उद्घाटन कब होगा इसको लेकर कोई तारीख अब तक निर्धारित नहीं की गई है, लेकिन इसका उद्घाटन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा किया जाएगा। उन्होंने बताया कि यह भवन आधुनिक सुविधाओं से लैस होगा। यहाँ नए भवन में सर्जरी, ऑर्थो विभाग के साथ इमरजेंसी और आउटडोर शिफ्ट करने की तैयारी चल रही है। उसमें लगने वाले मशीन आने शुरू हो गए हैं। कुछ दिनों में इनको इंस्टॉल भी कर दिए जाएंगे। हमारा फर्स्ट फेज में लक्ष्य है कि जी प्लस टू को तैयार कर हैंडओवर कर दे ताकि मरीजों को परेशानी कम हो। नए सर्जिकल भवन के ग्राउंड फ्लोर पर ward, emergency, CT scan, ultrasound और एक्सरे जांच की सुविधा होगी। इस बार 23 फरवरी 2024 को शारजाह में होगा सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग का इंतजार कर रहे हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि इस बार सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग की शुरुआत 23 फरवरी 2024 से हो रही है, जो कि शारजाह में होगा। ऐसे में सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग का पहला मुकाबला 23 फरवरी 2024 को मुंबई हीरोज और केरला ब्लास्टर के बीच खेला जाएगा। मालूम हो कि सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग एक ऐसा क्रिकेट टूर्नामेंट है जिसमें सेलिब्रिटी मैदान पर उतरकर क्रिकेट खेलते हैं। वहीं इस बारे में बिहार की राजधानी patna से आने वाले भोजपुरी दबंग के ऑनर अभय सिन्हा के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि इस बार सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग शारजाह में होना है, जो क्रिकेट के लिए अनुकूल जगह है। मालूम हो कि यह पहली बार है जब सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग भारत की सीमा से बाहर खेला जाना है। ऐसे में सेलिब्रिटी खिलाड़ियों के बीच इसको लेकर काफी उत्साह बना हुआ है। वहीं इस टूर्नामेंट का कैलेंडर और शेड्यूल अभय सिन्हा, रमेश नैयर और टीम के कप्तान मनोज तिवारी के द्वारा बीते दिन जारी कर दिया गया है। राज्य में पछुआ हवा ने बढ़ाई ठंड। बिहार में इन दिनों ठंड का प्रभाव बढ़ने वाला है। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार इन दिनों प्रदेश में पछुआ और उत्तर पछुआ हवा का प्रभाव बढ़ने लगा है। विभाग की तरफ से यह भी बताया जा रहा है कि आने वाले दो से तीन दिनों में उत्तर पश्चिम बिहार और दक्षिण बिहार में न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री तक की बढ़ोतरी की बात कही जा रही है। वहीं उत्तर पश्चिमी बिहार और दक्षिणी पश्चिमी बिहार में न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री की कमी आएगी। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार प्रदेश में ठंड बढ़ सकती है। हालांकि इन दिनों सुबह और शाम में ठंड का एहसास हो रहा। विभाग की माने तो छठ या छठ महापर्व के बाद लोगों को कंबल या रजाई निकालने की जरूरत पड़ सकती है। इन दिनों मौसम का मिजाज शुष्क बना रहने वाला है। इन दिनों सुबह के समय प्रदेश में हिमालय की तलहटी के क्षेत्रों में उत्तर पश्चिम, उत्तर पूर्व एवं दक्षिण पश्चिम के भागों में हल्के से मध्यम स्तर का कोहरा छाए रहने की संभावना है। वहीं प्रदेश के अधिकांश जिलों में धुंध छाए रहने की संभावना जताई जा रही है। आज siwan के डीआरसीसी में रोजगार कैंप का होगा आयोजन। आज यानी कि 8 नवंबर को siwan के डीआरसीसी यानी कि जिला निबंधन एवं परामर्श केंद्र में श्रम संसाधन विभाग के तत्वावधान में रोजगार कैंप का आयोजन किया जाने वाला है, जिसकी शुरुआत सुबह 10 बजे से होगी और शाम 4 बजे तक चलेगी। ऐसे में वो लोग जो इसमें भाग लेना चाहते हैं वह निर्धारित समय के अंतर्गत अपने सभी जरूरी दस्तावेज लेकर डीआरसीसी पहुंच जाएं। बता दें कि इस रोजगार कैंप के माध्यम से कुल 100 रिक्त को भरा जाएगा। इसमें भाग लेने वाले उम्मीदवार के शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार बारहवीं के साथ आईटीआई पास हो। बता दें कि इस बारे में siwan जिला नियोजन पदाधिकारी के द्वारा विज्ञप्ति जारी कर जानकारी दी गई है।
निर्माण कार्य में संलग्न संवेदकों, एजेंसियों, नियोजकों के लिए आवश्यक सूचना। बिहार सरकार के श्रम संसाधन विभाग के द्वारा बिहार भवन एवं अन्य सन्निर्माण कर्मकार कल्याण बोर्ड के तहत निर्माण कार्य में संलग्न संवेदकों, एजेंसियों, नियोजकों के लिए एक आवश्यक सूचना दी गई है, जिसके तहत निर्माण कार्यों में संलग्न सभी संवेदकों, एजेंसियों, नियोजकों से अनुरोध किया गया है कि वे निर्धारित उपकार ससमय जमा कर दे। बता दें कि भवन एवं अन्य सन्निर्माण कर्मकार कल्याण उपकर अधिनियम के अनुसार सभी निजी तथा सरकारी कार्यों के विरुद्ध निर्माण लागत का एक प्रतिशत की दर से उपकर की राशि जमा किए जाने का प्रावधान है। ऐसे में विलंब से उपकर जमा करने की स्थिति में भुगते राशि पर दो प्रतिशत प्रति माह की दर से ब्याज जमा करना होगा। विभाग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार उपकर की राशि जमा करने के लिए portal W W W dot C E S S B O C W Bihar dot in पर जाएं। पुलिस ने देसी शराब के साथ तस्कर को किया गिरफ्तार। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से कई कोशिशें की जा रही। इसी कोशिश के तहत बीते दिन गोपालगंज पुलिस के द्वारा गोपालपुर थाना क्षेत्र के राजपुर नहर पुल पर वाहन जांच के क्रम में एक बाइक पर सवार तस्कर और उसके पास से पैंतालीस पीस देसी शराब बरामद की गई है। बता दें कि गिरफ्तार किए गए तस्कर की पहचान राजकुमार राम के रूप में किया गया है, जो गोपालपुर थाना क्षेत्र के लाजपुर गांव का रहने वाला है। वहीं पुलिस के द्वारा तस्कर से पूछताछ करने के बाद उसके खिलाफ उत्पाद अधिनियम के तहत प्राथमिक दर्ज कर न्याय हिरासत में भेज दिया गया है। जातीय गणना पर उठ रहे सवालों को नीतीश ने सदन में नकारा। बीते दिन बिहार विधानसभा में शीतकालीन सत्र के दूसरे दिन जाति गणना की रिपोर्ट पेश की गई, जिसके बाद विपक्षी दलों के द्वारा आंकड़ों को लेकर कई सवाल उठाए गए, जिसका बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा सिरे से खारिज कर दिया गया। दरअसल बीते दिन सदन में विपक्ष के द्वारा लगाए गए आरोपों पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा जवाब देते हुए कहा गया कि यह जाति गणना बिहार में नौ पार्टियों के समर्थन से कराई गई है। यह एक ऐतिहासिक काम है जो पूरा किया गया है, इसलिए इसके आंकड़े सभी लोगों को दिए गए हैं, आप देख लीजिए। उन्होंने कहा कि हमने दो हजार सत्रह और दो हजार बीस में ही बोल दिया था और सर्वदलीय बैठक में भी बोले थे। ये बात हमारे मन में वर्ष उन्नीस सौ नब्बे से थी। इसको लेकर हमने बिहार में सभी से बातचीत की, सभी दल के लोग पीएम से मिलने गए, उनसे आग्रह किया गया और तब कहा गया कि राज्य अपने से करा ले। बाद में जब जाति गणना शुरू हुई तो सब कोर्ट में चले गए। पहले यह मामला हाई कोर्ट में गया, फिर सुप्रीम कोर्ट में चला गया। हमने केवल गणना नहीं बल्कि आर्थिक स्थिति का भी आकलन किया है। इस पर कई तरह के सवाल उठाए जा रहे, लेकिन जब आज तक जाति गणना हुई ही नहीं तो ऐसी बोगस बातें कौन करता है। उन्होंने कहा कि जाति गणना में कोई गड़बड़ी नहीं हुई है। प्रशांत किशोर ने तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार को दिया चैलेंज। जन सुराज के सूत्रधार प्रशांत किशोर ने बीते दिन जारी किए गए जातिगत सर्वे की रिपोर्ट के जरिए तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार को चुनौती देते हुए कहा कि 2024-25 के चुनाव में नीतीश कुमार को जातिगत सर्वे बहुत भारी पड़ने वाला है। अगर वे दोनों भला चाहते हैं तो मुसलमान को होम मिनिस्टर बनाए। लालू जी और नीतीश जी को ये बताना चाहिए कि समाज के जो पिछड़े वर्ग है जिनकी रहनुमाई को वो दावा कर रहे हैं, उनमें से कितने लोगों को उन्होंने टिकट देकर विधायक बनाया है। जो विधायक जीत कर आए हैं उनमें से कितनों को उन्होंने मंत्रिमंडल में शामिल किया है और जो लोग मंत्रिमंडल में शामिल है उन्हें किस तरह के विभाग दिए गए हैं और उनके पास कितना बजट है। हम आपको आंकड़ा बता देते हैं। वर्तमान वित्तीय वर्ष में बिहार सरकार का बजट है दो लाख छियालीस हजार करोड़ रुपए। इसमें से करीब करीब साठ फीसदी का जो बजट है वो सिर्फ दो व्यक्तियों के पास है। उन्होंने कहा कि वो है नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव। हकमारी तो यही दो लोग कर रहे हैं। शाहिद अफरीदी ने अपने दामाद शाहीन अफरीदी को कप्तान बनाने की उठाई मांग। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान शाहिद अफरीदी के द्वारा पाकिस्तान के एक निजी टीवी चैनल के कार्यक्रम में बात करते हुए अपने दामाद शाहीन अफरीदी को पाकिस्तानी टीम का कप्तान बनाने की मांग उठाई गई है। उन्होंने कहा कि मैं बाबर आजम का बहुत बड़ा प्रशंसक हूं, लेकिन वह इस विश्व कप में अपना प्रदर्शन नहीं दिखा पा रहे। बाबर को विराट कोहली की तरह शीर्ष लीग में शीर्ष खिलाड़ियों में देखा जाना चाहिए। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि मुझे दो से तीन बार फिल्मों में काम करने का ऑफर मिला है, जिसमें बॉलीवुड फिल्में भी शामिल है, लेकिन मेरा मानना है कि इंसान को वही करना चाहिए जो वह कर सकता है। उन्होंने कहा कि मेरी पहचान क्रिकेट से है, मैंने फिल्मों में काम नहीं किया है और न ही मेरे परिवार से किसी ने कभी काम किया है, इसलिए मैंने अभी तक इसके बारे में नहीं सोचा है। मैंने कुछ विज्ञापनों के लिए काम किया है, लेकिन इस क्षेत्र के लिए ज्यादा कुछ नहीं किया। वायरल में आज हम बात करेंगे पैन इंडिया हेल्पलाइन नंबर के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे पैन इंडिया हेल्पलाइन नंबर के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि दावा किया जा रहा है कि भारत सरकार ने रक्त की आवश्यकता को पूरा करने के लिए पैन इंडिया हेल्पलाइन नंबर एक सौ चार ब्लड ऑन कॉल लॉन्च किया है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह दावा भ्रामक है। भारत सरकार ने ऐसी कोई सेवा शुरू नहीं की है। कुछ राज्यों में इस नंबर का प्रयोग विभिन्न हेल्पलाइन सेवा के लिए किया जाता है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। सिख धर्मगुरु हर राय का निधन सोलह सौ इकसठ में हुआ। राहुल द्रविड़ और सचिन तेंदुलकर ने उन्नीस सौ निन्यानवे में एक दिवसीय क्रिकेट मैच में तीन सौ इकतीस रन की साझेदारी कर विश्व कीर्तिमान स्थापित किया। भारत ने दो हज़ार पाँच में फिलिस्तीनी संगठनों की आतंकवादी कार्रवाई और इजरायल की दमन की आलोचना की। भारत का पहला मानव रहित अंतरिक्ष मिशन चंद्रयान एक दो हज़ार आठ में चंद्रमा की कक्षा में पहुंचा। भारत सरकार ने दो हज़ार सोलह में बड़े नोटों को विमुद्रीकरण किया, जिसमें पाँच सौ और एक हजार रुपए के नोटों को अवैध घोषित किया। भारत की प्रसिद्ध कथक नृत्यांगना सितारा देवी का जन्म उन्नीस सौ बीस में हुआ। भाजपा के वरिष्ठ नेता और पूर्व उप प्रधानमंत्री लाल कृष्ण आडवाणी का जन्म उन्नीस सौ उनतीस में हुआ। प्रसिद्ध साहित्यकार लोचन प्रसाद पांडे का निधन उन्नीस सौ उनसठ में हुआ। भारत के पहले वायुसेना प्रमुख सुब्रतो मुखर्जी का उन्नीस सौ साठ में निधन हुआ। दक्षिण भारतीय सिनेमा के प्रसिद्ध निर्देशक बोमी रेड्डी नरसिम्हा रेड्डी का निधन उन्नीस सौ सतहत्तर में हुआ। व्हाट्सएप पर आया नया प्राइवेसी फीचर। व्हाट्सएप के लिए उसके पेरेंट कंपनी मेटा ने नया फीचर पेश किया है, जिसमें अब व्हाट्सएप को ईमेल से वेरीफाई करना होगा। अगर आप भी व्हाट्सएप यूजर हैं तो आपको इस फीचर के बारे में डिटेल में जरूर जानना चाहिए। डब्ल्यू ए बीटा इन्फो की एक रिपोर्ट के मुताबिक यह फीचर अब एंड्रॉइड के लिए व्हाट्सएप बीटा के नवीनतम संस्करण उपलब्ध हो गया है। इस फीचर के व्यापक रोल आउट से पता चलता है कि कंपनी इसे बाकी यूजर्स के लिए भी जल्द ही रोल आउट करेगी।
एंड्रॉइड पर जिन बीटा यूजर्स ने इन टेस्टिंग के लिए इंस्टॉल कर लिया है, वे सभी इस फीचर को उन स्टेप से एक्टिव कर सकते हैं जिनमें उन्हें ऐप पर सेटिंग्स अकाउंट के भीतर एक्टिव ईमेल वेरिफिकेशन फीचर पर टैप करना होगा। व्हाट्सएप का ये नया ईमेल वेरिफिकेशन फीचर फिलहाल बीटा वर्जन पर सिलेक्टिव यूजर्स के लिए पेश किया गया है। हालांकि रिपोर्ट के अनुसार अगले कुछ सप्ताह में इसे सभी यूजर्स के लिए रोल आउट कर दिया जाएगा। डीमैट अकाउंट ने अक्टूबर महीने में तेरह करोड़ का आंकड़ा किया पार। भारत में लगातार निवेशकों की संख्या में हो रही बढ़ोतरी और बाजार में बढ़ रही तेजी और मिले अच्छे रिटर्न के कारण देश भर में डीमैट अकाउंट खोले जाने वाले लोगों की संख्या तेरह दशमलव दो दो करोड़ के पार पहुंच चुकी है। बता दें कि इसके साथ ही डीमैट अकाउंट ने रिकॉर्ड बना लिया है। यह आंकड़ा पिछले ग्यारह महीनों में सबसे ज्यादा है। मालूम हो कि इन तेरह दशमलव दो दो करोड़ डीमैट अकाउंट में से लगभग नौ दशमलव आठ पांच crore demat account central depository services के है, तो वहीं तीन दशमलव तीन आठ करोड़ से ज्यादा खाता नेशनल सिक्योरिटीज डिपॉजिटरी के है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि डीमैट अकाउंट की मदद से आप शेयर बाजार में स्टॉक को खरीद या बेच सकते हैं। इस अकाउंट का मतलब होता है डीमैटरियलाइजेशन अकाउंट। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षा में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में चुनाव आयोग ने चुनावी साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ समझौता किया है? ऑप्शन ए शिक्षा मंत्रालय, ऑप्शन बी खेल मंत्रालय, ऑप्शन सी उद्योग मंत्रालय, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए शिक्षा मंत्रालय। अगला सवाल, हाल ही में वनडे विश्व कप में भारत के सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने हैं? Option A Mohammed Shami, option B Ravindra Jadeja, option C Kuldeep Yadav, option D Jasprit Bumrah. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए मोहम्मद शमी। अगला सवाल, मेगस्थनीज द्वारा इंडिका में उल्लिखित चार नगरों में बिहार का कौन सा नगर था? Option A Takshashila, option B Pataliputra, option C Ujjain, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी पाटलिपुत्र। अगला सवाल, चीन यात्री ह्वेन सांग ने 625 ईस्वी से 640 ईस्वी तक किस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था? ऑप्शन ए विक्रमशिला विश्वविद्यालय, ऑप्शन बी ओदंतपुरी विश्वविद्यालय, ऑप्शन सी तक्षशिला विश्वविद्यालय, ऑप्शन डी नालंदा विश्वविद्यालय। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी नालंदा विश्वविद्यालय। अगला सवाल, बिहार में नुहानी वंश का उदय किसके काल में हुआ? Option A Bahlol Lodi, option B Ibrahim Lodi, option C Sikandar Lodi, option D इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी सिकंदर लोदी। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है खुशी शर्मा, विवेक मिश्रा, बबलू कुमार, मोहम्मद फहीम, राजीव कुमार, अशोक कुमार, विकास दास, पंचम वर्मा, रंजीत मिश्रा, सीमा कुमारी, उमेश ऋषिदेव, बाबूलाल मरांडी, वेद प्रकाश सिंह, मंजू देवी, मंटू कुमार, मोहम्मद असलम, अतीक खान। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, वाहन चलाने के दौरान आप अपनी सुरक्षा के लिए किन किन बातों को ध्यान रखते हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।